एलिमिनेशन मेथड क्या होता है? एलिमिनेशन मेथड के अंदर आप एक चीज़ देखते हैं कि जब आपके पास दो इक्वेशंस लिखी गई हैं, आप उसमें से एलिमिनेशन करते हैं किसी एक पैरामीटर की and then you resolve the equation. अब इसको मैं यहाँ पे बाकायदा आपके सामने स्क्रीन पे शेयर करके दिखाता हूँ आपको एलिमिनेशन मेथड को, and then we will resolve the equation. Elimination method, हमारे पास दो इक्वेशन है यहाँ पे। पहली इक्वेशन है x plus two y is equal to eight and three x minus y is equal to five. ये हमारे पास इक्वेशन वन है, ये हमारे पास इक्वेशन टू है, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। हमने क्या करना है, हम कोई एक वेरिएबल इनमें से एलिमिनेट करेंगे, ठीक है, और फिर वो दूसरे वेरिएबल के साथ उसको हम रिजॉल्व करेंगे। लेट्स सी वो किस तरीके से करते हैं। हम यहाँ पे ये जो इक्वेशन वन है, पहला स्टेप वन इसका ये होगा। स्टेप वन में हम ये करेंगे, इक्वेशन वन जो है इसको मल्टीप्लाई करेंगे by one, multiply equation one by one, एक के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ताकि ये इक्वेशन सेम की सेम रहे। फॉर एग्जाम्पल मैंने x plus two y is equal to eight, इसको वन से मल्टीप्लाई किया तो इसमें कोई चेंज नहीं आनी। आपको भी पता है कि जब वन से इनको मल्टीप्लाई करें या आठ मल्टीप्लाइड बाय वन हो तो ये सेम ही रहेगी। फिर हम दूसरी इक्वेशन को जो मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई इक्वेशन टू बाय टू। क्यों हमने करना है? हमने इसका कॉफिशिएंट जो है वो चेंज करने के लिए, मैं आपको अभी दिखाता हूँ करके, पहले इसको multiply, then we will see three x minus y is equal to five, three x minus y is equal to five, और जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो इक्वेशन हो जाएगी, टू के साथ इसको मल्टीप्लाई किया एंड टू के साथ ही इसको मल्टीप्लाई किया, so it's like six x minus two y is equal to five two ज़ा टेन। तो हमारे पास ये इक्वेशन इस तरीके से आ गई, ठीक है। अब जब हमारे पास ये इक्वेशन इस तरीके से आ गई है, हमने क्या करना है, अब दोनों इक्वेशंस को ऐड करना है। यानी कि जो पहली इक्वेशन है हमारी ये वाली इक्वेशन वन, इसके साथ हम ऐड करेंगे ये वाली इक्वेशन को, which is equation three. Equation one and three को हम ऐड करते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ इक्वेशन वन है जी हमारे पास ये स्टेप टू हो जाएगा हमारा। यहाँ पे स्टेप टू मैं लिखता हूँ साइड पे ताकि हमारे पास एक ही बाउंड्री के अंदर रहे। एक्स प्लस टू वाई, ठीक है। और आपको पता है जब इक्वेशंस को ऐड किया जाता है then we do something like this. Left hand side को लेफ्ट हैंड साइड में ऐड करेंगे six x minus two y, और राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में करेंगे एट प्लस टेन। फिर इसको हम रिजॉल्व करेंगे। रिजॉल्व किस तरीके से किया जाता है आपको भी पता है कि अगर ये प्लस है तो हम एज इट इज़ सभी चीज़ों को लिख लेते हैं। For example x plus two y plus six x minus two y, तो अगर आप गौर करें हमने कैसे एलिमिनेट किया, ये प्लस टू वाई और माइनस टू वाई कट गया, तो हमारे पास बाकी क्या बचा, x plus six x is equal to eight plus ten which is eighteen. So मैं डायरेक्टली एटीन लिख देता हूँ। अब यहाँ पे अगर गौर करें तो हमारे पास seven x is equal to eighteen आया। तो अगर हम सॉल्व फॉर एक्स करें तो हमारे पास ये आ जाएगा एटीन बाय सेवन, ठीक है। एटीन बाय सेवन क्या होगा, अगर आप गौर करें तो इसको आप चेक कर सकते हैं। तो ये हमारे पास x की वैल्यू आ गई, x की वैल्यू आ गई क्योंकि हमने एलिमिनेट कर दिया y को। अब आपको समझ आई होगी जो आपके माइंड में क्वेश्चन था कि इसको हमने टू के साथ मल्टीप्लाई क्यों किया है। कीपिंग इन माइंड कि हमें पता था कि फ्यूचर के अंदर प्लस टू वाई और माइनस टू वाई आपस में कट जाएंगे, ठीक है। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूं कि आपके पास ये दो इक्वेशंस अगर मैं लिखूं यहां पे x plus two y is equal to eight और यहाँ पे three x minus y is equal to five. अगर आप गौर करें हम किस चीज़ के साथ मल्टीप्लाई करें इस इक्वेशन को दोनों साइडों पे, जाहिर बात है अगर एक साइड से मल्टीप्लाई करेंगे दूसरी से भी तो इक्वेशन सेम की सेम रहेगी, कि ये दोनों कट जाएं। होपफुली यहाँ पे दो लगाने से ही कटेंगे ना, तो हम उस एक कॉफिशिएंट से पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर रहे हैं ताकि कोई फर्क ही ना पड़े, ठीक है। हम यहाँ पे y की बजाय x को भी हम एलिमिनेट कर सकते थे। वो कैसे, हम माइनस थ्री के साथ अगर इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करते माइनस थ्री के साथ, ठीक है। So we can either eliminate one variable और द अदर वेरिएबल। सो इस तरीके से हमारे पास x की वैल्यू आ गई एटीन बाई सेवन। हम अब क्या करेंगे, एटीन बाई सेवन को पहली इक्वेशन में ऐड करते हैं। हमारी स्टेप थ्री जो हो, होगा वो होगा x के बाद y की वैल्यू फाइंड आउट करना। उसके लिए हम क्या करेंगे, x plus two y is equal to जो एट है इसके अंदर x की वैल्यू ऐड करते हैं eighteen by seven plus two y is equal to eight. तो अगर आप गौर करें इसको अगर हम रिजॉल्व करते हैं तो हमारे पास कुछ इस तरीके से वैल्यू आएंगी। आ, मैं सिंपली इसको टू वाई करता हूँ is equal to eight minus eighteen by seven, और ज़ाहिर बात है सेवन ये ऊपर आ जाएगा सेवन वन ज़र सेवन और ये सारा लगा के छप्पन छप्पन माइनस अठारह एल सी एम लेने के बाद, और ये मेरे पास आ जाता है thirty eight by seven. Two y is equal to thirty eight by seven. और अगर मैं y डिवाइडेड बाई टू इसको भी करूं और यहाँ पे भी डिवाइडेड बाई टू करूं तो ये बेसिकली मेरे पास दो उन्नीस बार अड़तीस और उन्नीस बाई सात आ जाएगा। Y की वैल्यू हमारे पास उन्नीस बाई सात है। तो अगर हम इसको रिजॉल्व करें उन्नीस बाई सात को, उन्नीस डिवाइडेड बाई सात, this is equal to two point seven one four, y is equal to two point seven one four, और हमारे पास x क्या होगा एटीन बाई सेवन, x की वैल्यू टू पॉइंट फाइव सेवन, तो y हमारे पास आ गया टू पॉइंट सेवन और x आ गया हमारे पास two point five seven. X is equal to two point five seven, y is equal to two point seven one four. अब आप इसको डेस्मोस कैलकुलेटर के अंदर लगा के देखें कि क्या सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर आती हैं या नहीं, क्या यही वैल्यूज़ आ रही हैं कि नहीं आ रही। जी लगा के देखिएगा दोनों इक्वेशंस को, जो इक्वेशंस मैंने आपको बताई हैं क्या इंटरसेक्शन हमारे पास आते हैं यही वाले या नहीं आते। जो वैल्यूज़ मैंने आपको बताई हैं वो आपको पता होना चाहिए। एक्स प्लस टू वाई जो हमारे पास है ये एक इक्वेशन है इज इक्वल टू सेवन, और जो दूसरी इक्वेशन है हमारे पास वो है three x minus y is equal to five is equal to five. चलें मैं आपको दिखाता हूँ एग्जैक्टली यही आंसर आ रहा है। यहाँ पे देखें, ये मैंने दोनों इक्वेशन लिखी हैं, ये मेरे पास एक्स इंटरसेक्ट और वाई, अ, जो दोनों के इंटरसेक्शन पॉइंट है, this is giving me value x is equal to two point five seven and y is equal to two point seven one four. And here you go, elimination method कुछ इस तरीके से काम करता है। होपफुली आपको इस लेक्चर की समझ आ गई होगी कि एलिमिनेशन मेथड क्या होता है। आप किसी भी वेरिएबल को निकाल सकते हैं and then you can actually resolve the equation because of that variable. और अगर आपको अननोन एक पता चल गया तो दूसरा भी पता चल जाएगा। ग्राफिकल कैलकुलेटर छोटी-छोटी इक्वेशंस के लिए ज़रूरी होता है, लेकिन जब बड़ी इक्वेशन आती है, मल्टी लाइन लीनियर इक्वेशंस जब आपके पास आ जाती हैं या सम अदर मेथड्स को हम देखते हैं तो ये थोड़ा सा मुश्किल काम होना स्टार्ट हो जाता है। इसी वजह से जब हम कंप्यूटेशन के थ्रू ये काम देखते हैं तो हम मैट्रिक्स के ऑपरेशंस को यूज़ करते हुए इनको रिजॉल्व करते हैं। और इसी वजह से अगला लेक्चर जो हमारा है वो इसी चीज़ पे है कि मैट्रिक्स के डिफरेंट ऑपरेशंस को यूज़ करके हम किस तरीके से, अ, system of equations को रिजॉल्व करते हैं। अगर आपको अभी तक ये लेक्चर की समझ आई है तो प्लीज़ थम अप कर दें, थम्स अप कर दें, लाइक कर दें, और अगर नहीं समझ आ रही फिर भी लाइक कर दें, क्योंकि आपने दोबारा से ये वीडियो देखनी है और आपको ये चैनल जो है इंशाल्लाह इस तरह की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता रहेगा। अगर आप सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का बटन भी दबा देते हैं तो आपको रोज़ाना पता लग जाएगा जब भी हम लाइव होंगे या जब भी हमारी कोई वीडियोस अपलोड होंगी। और रिसेंट दिनों के अंदर रोज़ाना के तीन तीन चार चार छोटे छोटे बड़े बड़े लेक्चर्स अपलोड हो रहे हैं, which is very helpful for you to learn linear algebra, to learn matrix operation, to learn mathematics, to learn from zero to math, and there are many other things which we are doing these days. क्या ख्याल है, बनता है ना लाइक कर दें फिर।